तो ये मैं जा रही हूँ आज कढ़ाई पनीर बनाने। कढ़ाई पनीर बनाने के लिए मैंने ये जो है 300 ग्राम पनीर ले लिया है। पेस्ट बनाने के लिए मैंने प्याज ले लिया है और ये ऊपर से डालने के लिए मैंने ये शिमला मिर्च ले लिया है, ये प्याज ले लिया है, ये टमाटर है और ये जो है कि पेस्ट के लिए भी ये टमाटर अलग से है। इसमें काजू पड़ता है और इसमें हल्दी है, किचन किंग मसाला है और ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है और इसमें मसाले के लिए गोल मिर्च है, लौंग है, छोटी इलायची है और ये लाल मिर्च है और ये धनिया पाउडर, धनिया है, ये खड़ी धनिया है, ये गरम मसाला है, ये जीरा है, ये सौंफ है, ये कसूरी मेथी है और ये मलाई है। ये सारी चीज़ से ये बनेगी कढ़ाई पनीर। तो ये मैं कढ़ाई गैस पे चढ़ा दी हूँ। सूखा जो है साबुत धनिया ये मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच करीब और इसको भूनना है थोड़ा सा, भून करके फिर इसमें ये सौंफ, छोटी इलायची, लौंग और 10 से 15 ये गोल मिर्च मैं एक इसमें डाल रही हूँ। और ये है ये मेरा कढ़ाई पनीर का मेन मसाला। इसको मैं भून करके हल्का सा निकाल लूँगी, फिर इसको सूखा पीसूँगी। मेरा खड़ा मसाला भुना गया है। अब मैं इसको हल्का ठंडा करके इसको दरदरा पीस लूँगी। पीस करके फिर इसके ऊपर से डालूँगी मैं। ये देखिए मैं एक टीस्पून इसमें दो टीस्पून तेल डाल रही हूँ। तेल डाल करके अब मैं इसमें ये जो प्याज है इसको हल्का सा भून लूँगी। ये मेरा प्याज है। इसको हल्का सा शिमला मिर्च को फ्राई कर रही हूँ। शिमला मिर्च हल्का फ्राई करके इसको भी निकाल लूँगी। तो ये देखिए मेरा शिमला मिर्च भी फ्राई हो गया। अब मैं इसको भी निकाल ले रही हूँ। इसी कढ़ैया में मैं डालूँगी टमाटर। टमाटर को भी हल्का सा फ्राई कर लूँगी। ये देखिए मैंने टमाटर डाल दिया। तेल डालने की ज़रूरत नहीं है, हल्का सा फ्राई करना। टमाटर तो वैसे भी गल जाता है, ज़रा सा करूँगी ताकि फिर टेस्ट अच्छा आएगा। तो ये देखिए मेरा टमाटर भी फ्राई हो गया है। अब मैं टमाटर निकाल दूँगी।
अब मैं डालूँगी इसमें वन टीस्पून तेल। ये देखिए चार पाँच मिर्ची हरे हम डाल रहे हैं इसमें। इसको भी हल्का फ्राई कर लेंगे। इसको बीच में हल्का सा छेद करने से मिर्चें फटते नहीं हैं, नहीं तो ऐसे खड़े मिर्चें डाल दीजिए। ज़रा भी फाड़ उसमें फाड़ मत लगाइए। तो ये जो है छटकते हैं, आँख में पड़ जाते हैं। वैसे जो है कि सही रहता है। ये मेरी मिर्ची भी ये फ्राई हो चुकी है। मैं इसमें इसको पलट लूँगी। अब मैं डालूँगी इसमें दो टीस्पून तेल। ये देखिए, दो नहीं है, डेढ़ ही मैंने डाला, बचत करने का कोशिश कर रहे हैं, नुकसान करता है तेल। अब मैं डाल रही हूँ प्याज बारीक कटी हुई। मैंने इसमें प्याज डाल दिया। फिर टेस्ट बनाने के लिए प्याज है, इससे मेरा टेस्ट बनेगा। इसी से अच्छा बनता है सब्ज़ी। ये देखिए मेरी प्याज लाल हो चुकी है। अब मैं डाल रही हूँ एक इंच करीब अदरक, आठ दस जो है छोटी छोटी लहसुन का कलियाँ, ये मैंने डाल दिया, इसमें ये भी भुनाएगा। अब मैं इसमें डाल रही हूँ टमाटर। ये देखिए ये देखिए, ये भी मेरा टमाटर भी आधा से ज़्यादा गल गया है। अब मैं डालूँगी इसमें आठ दस पीस एक काजू। काजू डालने से इसकी टेस्ट अच्छा लगता है। इसी में भूनते समय ही डालिए और अच्छा लगता है, थोड़ा सा भुना जाता है। अब मैं बनाऊँगी इसका पेस्ट। पेस्ट बना करके तब इसको मैं अभी ये मेरा भुना गया है, दो मिनट और हम इसको भूनेंगे और इसको निकाल करके ठंडा करके इसका मैं पेस्ट बनाऊँगी। ये मेरा भुना गया है, इसमें जो कि प्याज है, टमाटर है, अदरक है, लहसुन है और काजू है। ये हम भून करके निकाल दे रहे हैं, इसको ठंडा करके और हम पेस्ट बनाएँगे। देखिए मैं निकाल दे रही हूँ यहाँ।
ये मैं निकाल दी हूँ और इसको ठंडा करके मैं पेस्ट बनाऊँगी। पेस्ट बना के तब आगे का सब्ज़ी बना रहे हैं। हल्का सा इसमें तेल डाल रही हूँ और इसमें तेल डालते, तेल डालने के बाद हल्का सा इसको ऐसे मिक्स कर लेना ऐसे कढ़ाई में बस लग जाए। और मैं इसमें डाल रही हूँ पनीर। पनीर को बहुत ज़रा सा फ्राई, इसमें कढ़ाई पनीर है, कढ़ाई पनीर में थोड़ा टेस्ट अच्छा और आता है। ज़रूरी है, नहीं तो ऐसे मैं पनीर को फ्राई नहीं करती हूँ। देखिए मैं डाल रही हूँ पनीर, मेरा पनीर फ्राई हो जाएगा। देखिए आप लोग बनाइए, एकदम रेस्टोरेंट जैसा ये सब्ज़ी है, बहुत अच्छा बनता है, बहुत अच्छा लगता है खाने में। तो ये देखिए मेरी पनीर जो है कि भुना गई, हल्का सा मैं इसको फ्राई कर लिया। अब मैं इसे निकाल दे रही हूँ। अब मैं इसमें डालूँगी तेल। अब मैं डालूँगी इसमें तेल। ये देखिए मैंने तेल डाल दिया। तो ये देखिए तेल मेरा गर्म हो गया। मैंने डाल दिया इसमें तेज़पत्ता, और तेज़पत्ता हल्का सा ये ब्राउन हो जा रहा है। तब मैं डालूँगी इसमें इसमें जो है कि किचन किंग मसाला है, लाल कश्मीरी मिर्च है और हल्दी है। हल्दी, कश्मीरी मिर्च, थोड़ा सा किचन किंग मसाला मैं ये डालूँगी इसमें। हल्का सा इसको भून करके फिर इसमें पेस्ट डालेंगे। जो मैंने अदरक, लहसुन, टमाटर, मैंने ये किचन किंग हल्दी पाउडर और लाल मिर्च मैंने डाल दिया। इसको हल्का सा भून करके कितना अच्छा लग रहा है, कितना बढ़िया दिख रहा है। और ये देखिए, ये मैं अब डाल रही हूँ इसमें पेस्ट। ये मेरा पेस्ट हो गया। अब ये पेस्ट को भून लेना है। ये देखिए, ये मेरा मसाला भुना रहा है। अब मैं इसी में डाल दूँगी स्वाद के अनुसार नमक। मैंने स्वाद के अनुसार अपने नमक डाल दिया। अब मैं डालूँगी इसमें गरम मसाला और एक चम्मच धनिया पाउडर। एक चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच धनिया पाउडर मैंने भी इसमें डाल दिया। अब मैं इसमें डालूँगी कसूरी मेथी। मैंने कसूरी मेथी ले लिया था, पहले ही रख लिया था। ये देखिए मैं इसमें दो टीस्पून ये मलाई डाल रही हूँ। मलाई से थोड़ा कलर अच्छा आ जाता है। ये देखिए इसके कलर ही चेंज हो गया।
ये मेरा है कढ़ाई पनीर, बहुत टेस्टी, बहुत अच्छा बनता है, एकदम होटल जैसे बनता है। मैं बनाती हूँ, खाती हूँ, बच्चों को खिलाती हूँ और मैंने सोचा कि आज इसको डाल दें। ये देखिए, मैंने जो मसाला पहले खड़ा मसाला भून लिया था, जिसमें कि धनिया था, जीरा था, छोटी इलायची थी और लाल मिर्च था, ये सब जो थे लौंग थे, ये सब मसाले मैं इसमें डाल दे रही हूँ। इसी से अच्छा खुशबू आता है। सौंफ था इसमें, पूरा मसाला मैं इसमें डाल दे रही हूँ। डाल के इसको अच्छे से भूनना है। देखिए मेरा मसाला भुना के तैयार हो गया। अब मैं डाल रही हूँ इसमें शिमला मिर्च और इसमें टमाटर और एक प्याज जो मैंने बड़े बड़े पीस में काट लिए थे। अब मैं इसको मिक्स करूँगी। देखिए मेरा ये प्याज, टमाटर और ये सब मिक्स हो गया, शिमला मिर्च। अब मैं इसमें डालूँगी ये पनीर। मैंने पनीर भी डाल दिया। इसको मिक्स करेंगे अच्छे से। ये देखिए मैं जा रही हूँ इसमें पानी डालने। मैंने पानी डाल दिया। बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं लगाना है, बहुत ज़्यादा ग्रेवी से टेस्ट अच्छा नहीं आता है इसमें। इसका नाम ही कढ़ाई पनीर है। बहुत अच्छा लगता है कढ़ाई पनीर है मेरा, मैं अक्सर बनाती रहती हूँ। थोड़ा सा पानी मैं और डाल दे रही हूँ, ज़्यादा सूखा है, आप अपने हिसाब से डालिए। मैं इसको जो है कि ढकूँगी, ढक करके इसको थोड़ा पकाऊँगी। जब पक जाएगा तब इसको सर्व करेंगे। तो ये देखिए मेरा सब्जी जो है कि पक गया है। मैंने इसको खोल दिया, देखा देख कितना अच्छा बना है, कितना टेस्टी लग रहा है देखने में, खाने में भी मज़ा आएगा इसको। बहुत अच्छा बना, एकदम बिल्कुल होटल जैसे। देखिए देखिए मेरी सब्जी बन के तैयार हो गई। अब मैं डालूँगी इसमें ऊपर से थोड़ा सा मलाई, कि देखने में बहुत सुंदर लगता है, बहुत अच्छा लगता है। ये देखिए मेरा कढ़ाई पनीर बन के तैयार है। आप लोग बनाइए, खाइए और कमेंट करके बताइए कैसा बनना है सब्जी। ये मेरा कढ़ाई पनीर तैयार हो गया।